श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आज Pandit Pradeep Misra ji ने अपनी दूसरे दिन की तर्पण शिव महापुराण कथा जो कि अशोकनगर में चल रही है, वहाँ पर कुछ विशेष उपाय और कुछ विशेष बातें बताई हैं जो कि हम वीडियो में बताने वाले हैं। दोस्तों, सबसे पहली बात तो यह है, Pandit Pradeep Misra ji ने बहुत ही विशेषकर रूप से माताओं बहनों के लिए यह बात बताई है और सभी लोगों के लिए बताई है एक तरीके से। दोस्तों, आप लोग क्या करते हैं कि कई बार अपने पैरों के नाखून काटते हैं, अपने पैरों के नख का नाखून काटते हैं, ठीक है, मतलब अंगूठे का नाखून काटते हैं। और माताएं बहनें तो विशेषकर रूप से अपने पैरों के नाखून काटती ही काटती हैं और सभी लोग काटते हैं। पर दोस्तों, यहाँ पर आप एक ऐसी गलती करते हैं जिस गलती को अगर आप लोग कर रहे हैं और करते ही हैं तो उस गलती को करने से आपको जीवन भर के लिए आपके स्वास्थ्य के ऊपर जो है समस्याएं आ सकती हैं, मतलब आपको उतने सारे रोग आ सकते हैं। कैसे आ सकते हैं वो आप लोग सुन लिए। सबसे पहली बात दोस्तों, आप जब भी अपने पैरों के नख के नाखून काटें या अपने पैरों के नाखून काटें, कोई सा भी पैरों, दोनों पैरों के जब आप लोग नाखून काटें तो उन नाखूनों को आप लोग ऐसे ना फेंकें और नाखून जो है कभी किसी के सामने नहीं काटना चाहिए, ठीक है। और जब आप लोग ये नाखून मतलब काट कर किसी जगह फेंक देते हो, किसी भी जगह फेंक देते हो जहाँ पर लोग आपके नाखूनों के ऊपर से, मतलब टूटे हुए नाखून जो आपने काट कर फेंके हैं, उन नाखूनों के ऊपर से अगर गुजरते हैं तो आप ये समझिए कि जितने लोग जितनी बार आपके उन नाखूनों के ऊपर से गुजरेंगे उतनी बार आपकी मृत्यु से पहले आपको उतने रोग आपको घेर कर जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये बात खुद Pandit Pradeep Misra ji ने अपनी आज की कथा में बताई है और ये बात शायद आपको कोई नहीं बताएगा और बहुत ही महत्वपूर्ण ये बात है, इसलिए हम आपसे निवेदन करेंगे इस वीडियो को एक शेयर अपनी तरफ से ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, माताओं बहनों से निवेदन है कि वो जब भी अपना पार्लर में जिस भी जगह पर अपने नाखूनों का जो भी करवाती हों, वो ऐसा ना किया करें कि वो अपने नाखूनों को ऐसे ही फेंक कर आ जाया करें, क्योंकि आपके नाखूनों के ऊपर से जितनी बार लोग गुजरेंगे, जितनी बार कोई भी व्यक्ति गुजरेगा, भले ही वो आपके परिवार का ही क्यों ना हो, जितनी बार वो गुजरेगा उतनी बार आपके स्वास्थ्य पर, आपके जीवन के अंदर जो है आपको रोग ज़रूर घेरेगा। और दोस्तों, आपको कभी भी अपने पैरों के नख के नाखून किसी के सामने बैठकर नहीं काटने चाहिए और उनको ऐसे नहीं फेंकना चाहिए, भले ही वो आपका घर का सदस्य ही क्यों ना हो, उसके सामने बैठकर नाखूनों को ना काटें। ये बात का आप विशेष ध्यान रखें। नाखूनों को छुप कर ही एकांत में बैठकर काटें और उनको ऐसी जगह डालें जहाँ पर कोई उनके ऊपर से ना गुजरे, किसी ना, नाले में डाल दें, कहीं पर भी डाल दें या कहीं गड़ा दें, पर कोई उनके ऊपर से ना गुजरे, इस बात का विशेष ध्यान रखिए, नहीं तो आपको रोग जो है बहुत ज़्यादा घेरेगा जितनी बार आपके नाखूनों के ऊपर से लोग व्यक्ति गुजरेंगे। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। और दोस्तों, Pandit Pradeep Misra ji ने आज एक उपाय भी बताया है कि अगर आपके जीवन में बहुत सारे दुख समस्याएं आ रही हैं तो आप लोग किसी भी मंदिर में, जहाँ पर जिस मंदिर में कोई नहीं जाता हो, वैसे तो आज सभी मंदिरों में सभी लोग जाते हैं, पर अगर किसी मंदिर में कोई नहीं जाता है तो आप उस मंदिर में जाकर उस मंदिर की साफ़ सफाई कीजिए, भगवान के सामने बैठिए, कुछ समय कुछ पल बैठिए, एकांत में जाकर बैठिए और भगवान शिव से अपने मन की बात कहिए। आप कुछ नहीं कर सकते, एक लोटा जल नहीं चढ़ा सकते, कुछ नहीं कर सकते, तो भगवान के सामने तीन बार ताली बजाकर भी आप लोग भगवान से अपनी मनोकामना बोल सकते हैं, या अपनी तीनों उंगलियों को जो है शिवलिंग के ऊपर स्पर्श कराकर भी आप अपनी मनोकामना भगवान शिव से बोल सकते हैं। निश्चित ही आपकी मनोकामना पूर्ण होगी।
ज़रूर करके देखिए। बस छोटे से ये उपाय हैं जो कि panditpradeepmishraji ने अपनी आज की कथा में बताए थे। आगे की कथाओं के उपाय को जानने के लिए आपको हमारे चैनल से जुड़ना पड़ेगा, इसलिए आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़ जाइए। आपको कोई भी समस्या आती है इन उपाय करने में comment करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।